आधनी अध्यक जी इन लोगों को पता है कि इनकी नई दुकान पर भी कुछ दिनों में ताला लग जाएगा और आज इस चर्चा के बीच देश के लोगों को मैं बड़ी गंबीरता के साथ इस गमंडिया गड़बंदन की आर्थिग नीती से भी सावधान करना चाहता है यह देश में यह गमंडिया गड़बंदन ऐसी अर्थ मबस्ता चाहता है जिससे देश कमजोर हो और उसका सामर्थ बढ़ना पाए हम अपने आसपास के देशों में देखते हैं जिन आर्थि नीतियों को लेकर के कॉंग्रेस का और सुथ साथी आगे बढ़ना चाहते हैं जिस प्रकार से खजाने से पैसे लुटा कर बूट पाने का खेल खेल रहे हमारे आसपास के देश के फाला देख लीजिए दुनिया के उन देशों की स्थिति देख लीजिए और मैं देश को कहना चाहता हूं इन से सुधरने की मुझे कोई अपेक्षा नहीं है वो जनता इनको सुधार देगी आदर्णिया अदर्जी इस प्रकार की चीजों का दुस्परणाम हमारे देश पर भी हो रहा है हमारे राज्यों पर भी हो रहा है और विकास के प्रोजेक्स बंध करने की गोशना की जा रही है विदीवद्रुप से गोशना की जा रही है आदर्णिय देख जी इस गमंडिया गरबंधन की आर्थिक नीति है उस आर्थिक नीतियों का मैं परणाम साब देख रहा हूँ और इसलिए मैं देश वाजियों को छेतावनी देश वाजियों को सत्य समझाना चाहता हूँ ये लोग एक गमन्या गर्मंदान ये लोग भारत के दिवालिया होने की गारंटी हैं ये एकॉनोमी को डुबाने की हाभी ये डबल लीजिट महंगाई की ये दबल लीजिट महंगाई की ये पालिसी पहरालिजीज की ये policy paralysis की, ये अस्थिर्ता की, ये corruption की, ये corruption की, ये तुष्ठी करण की, ये परिवारवाद की, ये भारी बेरोजगारी की, ये आतंक और हिंसा की, ये भारत को दो सतादी पीछे पहुचाने की गारंटी है, ये कभी भारत को तो फ्री अर्थववस्ता बनाने की गारंटी नहीं दे सकते, ये मोधी देश को गारंटी देता है, कि मेरे तीसरे कारकाल में मैं हिंदुस्तान को तौप फ्री की, तौप फ्री की पोजिशन में लाके रहूँगा, ये मेरा देश को गारंटी है, कि कभी भी देश को विक्सित बनाने का सोच भी नहीं सकते हैं, उदुसा में ये लोग कुछ कर भी नहीं सकते हैं,